गंगा की गोद हिमालय की छत्र छाया से सप्तऋषि मंडलों का दिव्य आशीष लेकर के परम श्रद्धेय जी युग तीर्थ Shantikunj Haridwar से लगभग 18 माह के बाद पहली बार उनका पावन मालवा, निमाड़, खानदेश, राजस्थान, गुजरात के सृजनशील साधकों के लिए एक सृजन साधना का विशेष कार्यक्रम रखा है। उस कार्यक्रम के लिए उनका आगमन हुआ। परम श्रद्धेय का आगमन गायत्री धाम में हम सभी जीवनदानी भाई बहनों के लिए विगत 5 वर्षों के हमारी प्रज्ञा महापुरुष शरण की साधना का जो क्षेत्रीय संन्यास काल था और उसमें हम लोगों का परम पूज्य गुरुदेव परम वंदनीय माता जी के स्वरूप में गुरु सत्ता ने परम श्रद्धेय को हमारे बीच में भेज करके ऐसा लगा कि ऋषि युग्म की प्राण शक्ति का आशीर्वाद, प्यार और उनके कोमल चरण और वो प्यार भरे कोमल आशीर्वाद पा करके हम अंतःकरण से अभिभूत हैं। सभी कार्यकर्ता भाई बहन और क्षेत्र से पधारे परिजन भी और गायत्री धाम से जुड़े हुए सभी परिजन उनके आगमन पर आह्लादित है। जब वो यहाँ 2003 में आए थे हनुमान जयंती पर और कह के गए थे, ये तो छोटा सा मत्स्य अवतार का शुभारंभ दिन है, इसका विस्तार विराट मत्स्य अवतार का स्वरूप जमाना देखेगा और उसका बीजारोपण जो परम श्रद्धेय द्वय यहाँ लगा करके गए थे, आज उनका पुनः आगमन, उनके चरण कमल हमारे बीच में आए और नई नई प्रेरणाएं, नई नई शक्तियाँ, नई नई योजनाएं और हमें भविष्य में गायत्री धाम के लिए कौन कौन से युग निर्माण और राष्ट्र निर्माण के लिए कार्य करना है, इसका महत्वपूर्ण मार्गदर्शन मिलेगा। इस भाव को लेकर के हम सभी आश्रमवासी कार्यकर्ता भाई बहन उनके आगमन को गुरुदेव माता जी का आगमन मानते हैं। अखिल विश्व गायत्री परिवार का हमारे वर्तमान के वह प्रथम व्यक्तित्व है जिन्होंने उस परम कृपालु गुरु सत्ता का सानिध्य पा करके आज करोड़ों भाई बहनों को प्रेरणा, प्रोत्साहन और ऋषि परंपरा का जीवंत और जागृत रखने के दिव्य ज्ञान ज्योति की मसाल को पुनः गायत्री धाम में स्थापित प्रदीप्त करने के लिए आए हैं। ऐसा गौरवशाली क्षण हमारे जीवन के लिए भूतो न भविष्यते। इतिहास के पन्नों पर हम सतत ऐसी विभूति को, गुरुदेव के ऐसे लाडले शिष्य को नमन करेंगे। मेरी अंतरात्मा तो क्या कहती भाइयों बहनों, हर शिष्य ने अपने गुरु का केवल निर्वाण देखा होगा, लेकिन परम श्रद्धेय जी के बारे में मेरी व्यक्तिगत भावना नहीं है। करोड़ों करोड़ों लोग जो उनको निकटता से जानते हैं वो ये मानते हैं कि कोई विरला ही करोड़ों शिष्यों में एक शिष्य होगा जिन्होंने अपने गुरु का परम निर्वाण देखा, जिस इष्ट की उन्होंने उपासना करी हो, उसी इष्ट दिन अपने शरीर को छोड़ करके कारण शरीर में प्रवेश किया हो, उनके साक्षी पुरुष के आज हम दर्शन पा करके गदगद हैं, अभिभूत हैं। उनके अंदर हम आधे शरीर में माता जी को, आधे में गुरुदेव को देखते हैं और उनके प्राण अग्नि में वेद माता गायत्री सविता के तेज को परम श्रद्धा जी जी ने जो हम भाई बहनों के लिए आशीर्वाद दिया था कि परम श्रद्धे का आगमन आपके लिए गुरुदेव की परम चेतना का मार्गदर्शन लेकर के आएंगे और वही क्षण हम यहाँ महसूस कर रहे हैं और उनकी गरिमा में उपस्थिति को कोटि कोटि वंदन। इस सतपुड़ा की सुंदर आबादियों में, घने जंगलों में, झरने तालाब सरोवर में और तीन ज्योतिर्लिंगों के त्रिवेणी संगम में हमारा कार्यक्रम होगा। मानधाता ओंकारेश्वर का, नासिक का त्र्यंबकेश्वर का और महाकाल का उज्जैन का और अहिल्या माता के पवित्र उपजोन इंदौर का। इसी के साथ में हमारे बड़ौदा, गुजरात, सूरत, सागवाड़ा इतने परिजन सब लोग इस कार्यक्रम के हिस्सा बनेंगे। साथ ही पूज्य गौमाता की सुरभि की तपोभूमि पर श्रद्धे जी का विभिन्न क्रियाकलापों में देश का हमारा पिचहत्तरवां आज़ादी का अमृत महोत्सव का तिरंगा ध्वज लहराएंगे। इसी के साथ सुरभि मंडपम का लोकार्पण करेंगे, जहां पर रचनात्मक जन कल्याणकारी योजनाओं के प्रशिक्षण शिविर चलेंगे। उस ऑडिटोरियम हॉल का उद्घाटन समारोह संपन्न होगा। इस आयोजन में युग साधकों का एक दिव्य आयोजन रखा है, सदग्रंथ शोभा यात्रा। इस सदग्रंथ शोभा यात्रा में हमारे 125 तहसीलों के वह कार्यकर्ता जो ज्ञान यज्ञ को घर घर तक, गांव-गांव तक पहुंचाने का परम श्रद्धे जी के मार्गदर्शन में, गरिमामय उपस्थिति में पूज्य गौमाता सुरभि के पावन तपोभूमि पर संकल्प लेंगे। साथ ही कार्यकर्ता जो क्षेत्र से यहाँ पर आएंगे, शरद उत्सव 2021 की महारास, जिसमें हजारों नर नारी श्वास दमा कफ खांसी की औषधि पीने के लिए सप्ताह आंदोलनों में रचनात्मक क्रियाकलाप और कोविड काल में जिन लोगों ने चिकित्सा क्षेत्र में पतन और पीड़ा निवारण के लिए अपनी सेवाएं प्रदान करी, ऐसे परिजनों का बहुमान और श्रद्धे जी सम्मान भी करेंगे। जितने भी लोग यहाँ आएंगे उनको निःशुल्क औषधि वितरण और शरद उत्सव का चंद्र ध्यान का कार्यक्रम परम श्रद्धे जी के मार्गदर्शन में 20 तारीख की जो अक्टूबर की तिथि है, ये अपने आप में हम गायत्री परिजनों के लिए ऐतिहासिक, अनुकरणीय, अभिनंदनीय होगी। निश्चित मानिए पूज्य गौ माता का यह तपधाम, जहाँ सप्तऋषि मंडल विभिन्न प्रकार की रचनात्मक क्रियाकलाप, जहाँ स्वतः ही गुरु सत्ता इस पवित्र आयोजन का चयन किया।